नमस्कर दोस्तों मेरा नम संजय कुमार अगरवाल है और आज हम एक इंपोर्टेट प्रोविजन डिसकस करेंगे जो कि बहुत डे टो डे में हमारे बहुत सारे इम्मूबिल प्रोपरटी जो सेल करने वाले हैं परचीस करने वाले हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा रेलेव बहुत ज़्यादा वाइडली अन्नोन है और बहुत इन प्रेंसिपल कई बार इसमें बहुत सारे प्रैक्टिकल इसूज आ रहे हैं तो उन प्रैक्टिकल इसूज को डिसकस करने के लिए हम पहले सबसे पहले अपने जो एक्ट में प्रोविजन है उसको एक बार समझते हैं तो एक्ट में प्रोविजन को समझने के लिए इसको हम तीन इंपोर्टेंट अस्पेक्ट डिसकस करने हैं कि ये सेक्शन 194 I.A. of the Income Tax Act में ये प्रोविजन आता है जिसके तहत नमबर बन कि किस केस में कब और किस केस में टेक्स डिड़क्ट होना है और दूसरा अगर टेक् लिमिट है तो वो क्या है एंड चौता इंपोर्टेंट अस्पेक्ट है की अगर टेक्स डिड़क्ट होना है तो वायर को जो वायर है उसको टेक्स डिड़क्शन के बाद में क्या और क्रोसीजरल फॉर्मल्टी पूरी करनी है सो देट कि वो इस प्रोविजन का कर पाए तो सबसे पहले हम discuss करते हैं कि कि किस ने tax deduct करना है तो जैसा कि आपको पता है कि अगर कोई भी buyer है वो property अगर immobile property purchase कर रहा है तो उस case में उसकी responsibility है कि वो tax deduct करें लेकिन कब tax deduct करना है tax deduct करने की कुछ conditions है तो सबसे पहली condition है कि अगर जो property वो purchase कर रहा है वो immobile property है other than rural agriculture land जिसको कि government ने exclude किया हुआ है क्योंकि वो otherwise भी taxable नहीं है अगर तो property जो है वो immobile property होनी चाहिए other than agriculture land नमर टू कि property की value 50 लाग से ज़्यादा होनी चाहिए and नमर थ्री कि property के case में जो resident जो seller है वो resident person होना चाहिए तो ये तीन condition अगर पूरी होती है तो इस section की अपनी capability आ जाती है और उस case में buyer को tax deduct करना होता है तो अब हम देखते है कि कितना tax deduct करना होता है कि अगर buyer के पास seller का pen number है तो उस case में उसको 1% tax deduct करना है अगर buyer के पास में seller का pen number नहीं है और seller pen number नहीं दे पाता अपना तो उस case में 20% of the amount paid for the property tax deduct करना है और किस समय उसको tax deduct करना है जो तीसरा aspect है तो उस समय जिस समय वो buyer को payment कर रहा हो या उस समय कि जब उसने उस amount को buyer के seller के account में credit कर दिया हो buyer ने तो उन दोनों में से जो परिस्तिती पहले होगी तो उसको उस पर one पर उसको उस पर tax deduct करने की liability आती है तो अब इसमें next aspect आता है प्रोसीजर का aspect तो प्रोसीजर के aspect में important aspect यह है कि उसको buyer को यह सारी फॉर्मल्टीज करने के लिए वो सारे काम करने पड़ेंगे जो एक businessman को करने पड़ते है tax deduction के लिए यह उसके लिए को special provision है तो दोस्तों इसके लिए एक special provision government ने दिया है कि buyer को किसी तरीके के कोई एक प्रावदान बला कोई 10 number यह कोई tax deduction account number apply नहीं करना पड़ेगा जब भी buyer को इस तरीके की property को buy करता है तो seller के case में अगर यह provision applicable होता है तो एक simply उसकी income tax के पोटल पर जाके phone 26 QB में अपना उसका tax deposit करना है और उसको phone 16 B देना है जो उसका प्रमाण पत्र है कि उसके ब्यापर tax deduct हुआ है और यह बड़ा सरल प्रोसीजर है pen number होना जरूरी है तो अब हम इसमें देखते हैं कि यह तो law हो गया अब हम देखते हैं कि इसमे practical issues क्या आ र मार्केट में wide spread property की sale purchase हो रही है इसमें practical issues क्या रहे हैं मेरे हिसाब से जब मैंने analysis किया हमारे पांच तरीके के issues इस प्रोपरिटी के इस तरीके के इस provision को comply करने में आ रहे हैं सबसे पहला issue यह आ रहा था कि जो अब आज की date में नहीं आ रहा लेकिन जो पराने time में कभी किस आये था उस समय का एक aspect यह था कि अगर कोई property इस date से पहले purchase की गई है और इस provision के preview में आती है यानि की property की value 50 लाग से ज़ादा है तो उस case में अगर उस date के बाद में अगर part payment करता है तो उस पर tax deduction बनता था नहीं बनता था बहुत सारे लोगों ने इस पर tax deduct नहीं किया उनका interpretation यह था कि अगर property पहले purchase की गई है और उसके बाद में अगर payment किया गया है तो tax liability नहीं बनती है बट यह continuous issues चल रहे हैं इसमें हमारा point interview यह है कि law का जो interpretation निकल के आता है कि अगर property पहले purchase की गई थी तो जो भी और value इस act के provision में आती थी तो बाद में जो भी payment उस property से related हो रहे payment आ रहे हैं सबसे पहला issue मलब सबसे पहला issue यह आ रहा है कि अगर property bank के पैसे से purchase की जा रही है तो कई बार seller को buyer को यह लगता है कि मैंने तो 50 लक से जादा payment ही नहीं किया तो उस case में बैंक directly seller को payment कर देता है और buyer उस पर TDS का यह provision apply करना भूल जाता है यह नहीं कर पाता है य अगर एक करोड की property अगर buyer purchase कर रहा है और उसका 80 लाग रुपे bank ने दिया है 20 लाग रुपे buyer ने दिया है उस case में buyer की responsibility है कि पूरे 1 करोड पर वो अपना जो भी tax की liabilities है deduct करे और उसको certificate दे and दूसरा important aspect यह आ रहा है कि अगर buyer joint property में purchase कर रहा है वैसे तो total property की value 50 लाग से ज buyer tax deduct नहीं कर रहे हैं तो aspect यह है कि अगर हमें मेरी understanding हमारी personal understanding यह है कि उस cases में property value के इसाफ से हमें tax deductions का liability देखनी चाहिए ना कि buyer के point of view से तो ऐसे cases में अगर property value होकर एक example के तहता अगर 60 लाग है और पर वायर 30 लाग रुपे के payment हो रहे हैं तो उस case में भी हमारे हमारा understanding य चाहिए और deposit करना चाहिए क्योंकि ही ऐसे cases में यह anti-avision provisions है और उसमें compliance is a better rescue for the buyer so that कि कल को उसको unwanted tax liability ना है एक इसमें इसू एक और और बड़ा इसू आ रहा है कि अगर seller resident है और buyer resident है और non resident है तो उस case में law applicable होता है property की location important नहीं है property की location अगर इंडिया में है और यह property की location अग इंडिया में है तब भी यह locky applicability हो रही है तो most of the cases में कई वार ऐसी myth चल रही है कि अगर property का जो seller है अगर वो non resident है तब भी यह वाला provision लोग applicable कर रहे हैं जो कि मेरे understanding के इसाफ से यह provision applicable नहीं होता इसमें section 195 का provision applicable होता है जो कि ज्यादा काम करना पड़ता है उसमें तो दोस्तों इस तरीके के issues को बहुत अच्छे से समझने के लिए हमें यह जो issues आ रहे हैं उसको in principle in the spirit of the law apply करना है so that कि कल को हम अपनी interest या penalty की liability से बस सकें and इसके साथ ही अगर कोई और question से तो आप मेरे से हमारे website पर डाल सकते हैं thank you so much